नमस्कार आप सुन रहे हैं कहानी गोल्ड साहित्ति के खजाने से कुछ अनमोल कहानिया प्रस्तुत करती हूँ सुबद्रा कुमारी चोहान जी की लिखी कहानी हींग वाला लगबग 35 साल का एक खान आंगन में आकर रुख गया हमेशा की तरह उसकी आवाद सुनाई दी अम्मा हिंग लोगी पीट पर बंदे हुए पीपे को खोल कर उसने नीचे रख दिया और मौल सिरी के नीचे बने हुए चबूत्रे पर बैठ गया भीतर बराम दे से नौदस वर्ष के एक बालक नी बाहर निकल कर उत्तर दिया अभी कुछ नहीं लेना है जाओ पर खान भला क्यों जाने लगा जरा आराम से बैठ गया और अपने सोफे के छोर से हवा करता हुआ बोला अम्मा हिंग ले लो अम्मा हम अपने देश जाता है बहुत दिनों में लोटेगा सावित्री रसोई घर से हाथ धोकर बाहर आई और बोली हिंग तो बहुत सी ले रखी है खान अभी पंदरा दिन हुए नहीं तुमसे ही तो ली थी वह उसी स्वर में फिर बोला हेरा हिंग है मा हमको तुमारे हाथ की बहनी लगती है एक ही तोला ले लो पर लो जरूर इतना कहकर फोरान एक दिब्बा सावित्री के सामने सरकाती हुए कह तुम और कुछ मत देखो मा यह हींग एक नंबर है हम तुम्हें धोखा नहीं देगा सावित्री बोली पर हींग लेकर करूंगी क्या देर सी तो रखी है खान ने कहा कुछ भी ले लो अम्मा हम देने के लिए आया है घर में पड़ी रहेगी हम अपने देश को जाता है खुदा जाने कब लोटेगा और खान बिना उत्तर की प्रतिक्षा किये हींग तोलने लगा इस पर सावित्री के बच्चे नाराज हुए सभी बोल उठे मत लेना मा तुम कभी न लेना जबरदस्ती तोले जा रहा है सावित्री ने किसी के बात का उत्तरना देकर हींग की पुड़िया ले ली प्रोचा कितने पैसे हुए खान 35 पैसे अम्मा खान ने उत्तर दिया सावित्री ने 7 पैसे तोले के भाव से 5 तोले का दाम 35 पैसे इलाकर खान को दे दिये खान सलाम करके चला गया पर बच्चों को मा की यह बात अच्छी न लगी बड़े लड़की ने कहा मा तुमने खान को वैसे ही 35 पैसे दे दिये हींकी कुछ जरूरत नहीं थी छोटा मा से चिटकर बोला दो मा पैसे पैसे हमको भी दो हम बिना लिये न रहेंगे लड़की जिसकी उमराट साल की थी बड़े गंभीर स्वर में बोली तुम मा से पैसा न मांगो वह तुमें न देगी उनका बेटा वही खान है सावित्री को बच्चों के बातों पर हसी आ रही थी उसने अपनी हसी दबा कर बरावटी क्रोथ से कहा चलो चलो बड़ी बाते बनाने लग गये हो खान ने पैसे के बदले में हींग दी है तुम क्या दोगे छोटा बोला मिट्टी देंगे सावित्री हस पड़ी अच्छा चलो पहले खाना खालो फिर मैं रुपिया तुड़वा कर तीनों को पैसे दूंगी खाना खाते खाते हिसाब लगाया तीनों में बराबर पैसे कैसे बटे छोटा कुछ पैसे कम लेने की बात पर बिगर पड़ा कभी नहीं मैं कम पैसे नहीं लोंगा दोनों में मार पीठो चुकी होती यदि मुन्नी थोड़े कम पैसे स्वैम लेना स्विकार न कर लेती कई महीने बीट गए सावित्री की सब हींग खत्म हो गई इस बेच होली आई होली के असर पर शहर में खासी मार पीठो गई थी सावित्री कभी कभी सोचती हींग वाला खान तो नहीं मार डाला गया न जाने क्यों उस हींग वाले खान की याद उसे प्राया आजाया करती थी एक दिन सवेरे सवेरे सावित्री उसी मौल सिरी के पेड़ के नीचे जब उत्रे पर बैठी कुछ बुन रही थी उसने सुना उसके पती किसी से कड़े स्वर में कह रहे हैं क्या काम है भीतर मत जाओ यहां आओ उत्तर मिला हींग है हेरा हींग और खान तब तक आंगन में सावित्री के सामने पहुच चुका था खान को देखते ही सावित्री ने कहा बहुत दिनों में आये खान हींग तो कबकी खत्म हो गई खान बोला अपने देश गया था अम्मा पर सोई तो लोटा हूँ सावित्री ने कहा यहां तो बहुत जोरों का दंगा हो गया है खान बोला सुना समझ नहीं यह लड़ने वालों में सावित्री बोली खान तुम हमारे घर चले आए तुम्हें डर नहीं लगा दोनों कानों पर हाथ रखते हुए खान बोला ऐसी बात मत करो अम्मा बेटे को भी क्या मां से डर हुआ है जो मुझे होता और इसके बाद ही उसने अपना डिब्बा खोला और एक छटांग हिंग तोल कर सावित्री को दे दी रोजगारी दोनों में से किसी के पास नहीं थी खान ने कहा कि वह पैसा फिरा कर ले जाएगा सावित्री को सलाम करके वह चला गया इस बार लोग दशहरा दूने उत्साह के साथ मनाने की तैयारी में थे चार बजे शाम को मा काली का जुलूस निकलने वाला था पुलिस का काफी प्रबंध था सावित्री के बच्चों ने कहा हम भी काली का जुलूस देखने जाएंगे सावित्री के पती शहर से बाहर गय थे सावित्री सभाव से भीरू थी उसने बच्चों को पैसों का खिलोनों का सेनेमा का ना जाने कितने प्रलोभन दिये पर बच्चे ना माने, सो ना माने नौकर रामू भी जुलूस देखने को बहुत उस्सुख हो रहा था उसने कहा भेज दोना माजी, मैं अभी दिखा कर लिया आता हूँ लाचार होकर सावित्री को जुलूस देखने के लिए बच्चों को बाहर भेजना पड़ा उसने बार-बार रामू को ताकीद की, कि दिन रहते ही वह बच्चों को लेकर लोट आए बच्चों को भेजने के साथ ही सावित्री लोटने की प्रतिक्षा करने लगी देखते ही देखते दिन धल चला, अंधेरा भी बढ़ने लगा पर बच्चे न लोटे, अब सावित्री को न भीतर चैन था न बाहर इतने में उसे कुछ आदमी सड़क पर भागते हुए जान पड़े वह दोड कर बाहर आई, पूछा, ऐसे क्यों भागे जा रहे हो, जुलूस तो निकल गया न एक आदमी बोला, दंगा हो गया जी, बड़ा भारी दंगा सावित्री के हाथ पर ठंडे पड़ गए, तभी कुछ लोग तेजी से आते हुए दिखे सावित्री ने उन्हें भी रोका, उन्होंने भी कहा, दंगा हो गया है अब सावित्री क्या करे? उन्ही में से एक से कहा, भाई, तुम मेरे बच्चो की खबर ला दो, दो लड़के हैं एक लड़की, मैं तुम्हें मूँ मांगाई नाम दोंगी एक दिहाती ने जवाब दिया, क्या हम तुम्हारे बच्चो को पहचानते हैं माजी? या कहकर वह चला गया, सावित्री सोचने लगी, सच तो है, इतनी भीड में भला कोई मेरे बच्चो को खोजे भी कैसे? पर अब वह भी करे तो क्या करे? उसे रह रहकर अपने पर क्रोधा रहा था, आखिर उसने बच्चो को भेजा ही क्यों? वे तो बच्चे ठहरे, जित्तो करते ही, पर भेजना उसके हाथ की बात थी, सावित्री पागल सी हो गई बच्चो की मंगल कामना के लिए उसने सभी देवी देवता मना डाले, शोर गुल बढ़कर शान्त हो गया रात के साथ साथ निरौता बढ़ चली, पर उसके बच्चे लोट कर ना आए सावित्री हताश हो गई और फूट-फूट कर रोनी लगी, उसी समय उसे वही चिरपरचित स्वर सुनाई पड़ा अम्मा सावित्री दोड कर बाहर आई उसने देखा, उसके तीनों बच्चे खान के साथ साकुशल लोट आए हैं खान ने सावित्री को देखते ही कहा वक्त अच्छा नहीं है अम्मा, बच्चों को ऐसी भीड़ भाड में बाहर न भेजा करो बच्चे दोड कर मा से लिपट गए दोस्तों ये थी कहानी हिंग वाला, उमीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी धन्यवाद